इस वक्त मेरे साथ में जो छात्रों के वकील हैं धीरज सिंह, वो मौजूद हैं। धीरज, आज का सुप्रीम कोर्ट का जो अंतरिम आदेश है, सुप्रीम कोर्ट ने भी मान लिया है कि शुरुआती तौर पर यह तो साफ हो गया है कि पेपर लीक हुआ है और सरकार और एनटीए ने बताया है कि वो कैसे हुआ।
नहीं, पहले जब स्ट्रेट अवे पूछा गया तो सॉलिसिटर जनरल साहब ने मना कर दिया कि कोई लीक नहीं हो रहा। तो फिर चीफ जस्टिस साहब ने पूछा कि पटना हजारीबाग में क्या है, तो उसको मिस मिसकंडक्ट और उस श्रेणी में ले रहे हैं, वो लीक नहीं मान रहे। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने आज फिर माना है कि लीक तो पटना और हजारीबाग में तो लीक हुआ है, इसमें कोई कोई कहीं किसी किस्म का डाउट नहीं है। आज काफ़ी कुछ बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस पूछे गए जिस पे एनटीए और भारत सरकार जो है थोड़ा सा असहज असहज महसूस उन्होंने करा है। और साथ साथ आज हमारी रिक्वेस्ट पे, क्योंकि सीबीआई की जो रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी हमारे साथ शेयर नहीं करी गई है, लेकिन उस पर ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने बोला कि क्योंकि इन्वेस्टिगेशन गोइंग ऑन है, इस पर कोई नहीं है। साथ साथ हमने आईआईटी मद्रास के ऊपर भी क्वेश्चन उठाया।
ले, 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 लेकिन ये, ये तो आपने जो दलीलें दी वो ठीक है, लेकिन सरकार ने क्या माना, एनटीए ने क्या माना है, पेपर कैसे लीक हुआ है?
उनका है कि कहीं जब वो सेंटर पे पहुंचा है उस दौरान किस कोई फोटो खींच के सीसीटीवी फुटेज का वो जिक्र कर रहे हैं कि फोटो किसी ने फोटो खींच के करा है, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर पेपर आठ बज के आठ बजे से लेके सुबह नौ बजकर तेईस मिनट तक के, के बीच में है, तो सिर्फ इस पैंतालीस मिनट के समय में पेपर को सॉल्व करना अपने आप में एक सौ अस्सी सवालों को सॉल्व करना, वो भी डिफरेंट तरह के सब्जेक्ट्स पे है।
कोर्ट लगातार ये कहता था कि 45 मिनट में 180 जो सवाल कैसे सॉल्व हो गए, हालांकि जवाब दिया गया है कि सात सॉल्वर ने सॉल्व किया है, लेकिन 45 मिनट में और उसके बाद पेपर शुरू कब हुआ है, सवा दस बजे तक अगर पेपर सॉल्व होकर के छात्रों तक पहुंच गया था तो उसके बाद के आगे की क्या कार्रवाई हुई?
तो इसीलिए हम लोगों ने इसीलिए हमने कहा कि क्योंकि ईओयू पटना की जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के आगे नहीं है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उसे समन करी क्योंकि उसमें ईओयू की रिपोर्ट में बड़ा क्लियर कट मेंशन है कि एक रात पहले उनको प्ले स्कूल के अंदर ठहरा के पेपर हटाया गया था, जो ये प्रूव करता है कि पेपर जो एनटीए और यूनियन ऑफ इंडिया गलत स्टैंड ले रही है, पेपर तीन दिन पाँच से पहले लीक हो चुका था।
और हालांकि ये सवाल पूछा गया था, लेकिन ये कहा गया कि तीन से लेकर के पांच तक तो पेपर, पांच की सुबह तक तो पेपर जो है स्टेट बैंक में रखा हुआ था, यानी बैंक से लीक हुआ नहीं। अगर लीक हुआ तो क्या उससे पहले हुआ, उसका कोई जवाब नहीं है कहीं।
नहीं, बिल्कुल उससे पहले लीक हुआ है, क्योंकि स्टेट बैंक के अंदर से लीक होने की संभावना, बैंक्स के वॉलेट से लीक होने की संभावना ऑलमोस्ट निल है, इसको हम भी नकारते हैं। तो कहीं ना कहीं क्योंकि कोर्ट ने एक और पूछा कि कितने पैसे लिए जाते हैं एक बच्चे से, तो यार सत्रह सौ रुपये है, तो चार सौ करोड़ रुपया इसमें इकट्ठा हुआ है और खर्चा तीन सौ करोड़ रुपये हुआ है, ये सॉलिसिटर जनरल साहब ने बताया है। तो कोर्ट ने पूछा है कि क्या इसके बावजूद भी आप प्राइवेट कुरियर कंपनीज के थ्रू जो है आप ये सप्लाई कर जो है वो सर्व कर रहे हो सारे सेंटर्स पे। तो इस तरह के बड़े सारे सवाल रहे। अब फाइनली देखते हैं कि सोमवार को क्या रहता है।
आ, इसके साथ ही में वो भी जो, जो डेटा है डिस्क्लोज करने को कह दिया रिजल्ट को, वो भी बड़ी खबर।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि डेटा के बिना हम लोग बहुत कुछ, क्योंकि सरकार के पास सारा डेटा है, सारा डॉक्यूमेंट है, वो सेलेक्टिव डेटा रिलीज करती है।
इससे क्या फायदा मिलेगा?
इससे ये फ़ायदा है सेंटर वाइज पे, अगर आपने भी देखा होगा कि सेंटर वाइज पे रिलेक्टेंट थे, तो सेंटर वाइज से हमें ये बेनिफिट मिलेगा कि किन सेंटर्स पे जो है वो सर्ज जो है और unprecedented high number of students है, हम वो कोर्ट को हेल्प कर पाएंगे।
यानी साफ तौर पर यह है जो याचिकाकर्ता छात्र थे उनके वकील धीरज सिंह, जिन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट की आज की सुनवाई में एक तरह से सरकार ने, केंद्र सरकार ने, एनटीए ने माना है कि पेपर तो बाहर आया है। हालांकि उनका ये कहना है कि जो है बहुत पहले नहीं आया, बहुत ज़्यादा वक्त नहीं मिला छात्रों को, लेकिन ये ज़रूर कहा है कि उसी दिन जिस दिन यानी कि जो है एग्जामिनेशन होना था 5 मई को, उसी दिन सुबह पेपर सामने आया है, 7 सॉल्वर ने मिलकर के उसको सॉल्व किया है और उसके बाद में वो छात्रों तक पहुंचा। हालांकि कोर्ट के भी कुछ सवाल थे कि अगर जो है पेपर शुरू होने से कुछ देर पहले ही छात्रों तक पहुंचा तो उससे क्या वाकई में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी मानी जा सकती है। ऐसे कई सारे सवाल थे जिन पर अभी आगे भी चर्चा होगी, लेकिन सरकार की तरफ से एक तरह से वो डेट लाइन, वो टाइम लाइन जो है कोर्ट के सामने रख दी गई है, जिसके आधार पर यह बताया गया है कि पेपर तो शुरू होने से पहले बाहर तो आया है। हजारीबाग में ये हुआ, उसके बाद में जो, जो, जो गैंग था जो हजारीबाग में था उसका जो एक जो काउंटर था, यानी कि जो उनके सहयोगी थे जो पटना में थे, उन तक वो पहुंचा है, वहां पर भी जो है छात्रों को जो फायदा पहुंचा है। तो इस तरीके से पेपर लीक की तो बात जो सामने आ गई है। अब सुप्रीम कोर्ट ये देखेगा कि कितने व्यापक पैमाने पर हुआ। हालांकि गोधरा के मामले का भी जिक्र हुआ है, लेकिन गोधरा पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वहां की जो घटना है, जो हमारे सामने तथ्य आए हैं, वो ये बयां कर रहे हैं कि गोधरा में उस तरीके से पेपर लीक का मामला नहीं है, बल्कि वहां का जो मामला है वो है कि वहां पेपर सॉल्व किया गया है। उसको हजारीबाग और पटना से अलग जोड़ करके देखा जा सकता है या अलग रख करके देखा जा सकता है, लेकिन यहां पर हजारीबाग और पटना में पेपर शुरू होने से पहले पेपर बाहर आया है, कुछ छात्रों को उसका फायदा मिला है। केंद्र सरकार और एनटीए ने सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान ये माना है और उसी के बाद में सुप्रीम कोर्ट ने भी जो अंतरिम अपना आदेश दिया है, जिसमें ये कहा है कि जो नंबर्स हैं छात्रों के वो सार्वजनिक किए जाएं, वो ऑनलाइन जो है अपडेट किए जाएं, जिससे कि ये पता चल सके कि किस सेंटर से किस तरह के नतीजे आए हैं, जिससे कि जो तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं उनका जवाब मिल सके। और वो तो सार्वजनिक किए जाएंगे शनिवार दोपहर 12 बजे तक, लेकिन इसके साथ ही में सोमवार को इस मामले की एक बार फिर से सुनवाई होगी। और अब ये पूरा मामला एक दिलचस्प मोड़ पर पहुंच चुका है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने शुरुआत में कहा था कि अगर हमको ये लगता है कि व्यापक पैमाने पर, व्यापक तौर पर पेपर लीक हुआ है तो री नीट का सवाल उठता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट अभी तक बहुत ज़्यादा, अगर हम ये कहें कि री नीट के पक्ष में है, ऐसा नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सामने जो तथ्य आ रहे हैं वो निश्चित तौर पर इस बात की ओर तो इशारा कर रहे हैं कि पेपर लीक तो हुआ है, लेकिन किस पैमाने पर कितना व्यापक हुआ है, सुप्रीम कोर्ट में जब सोमवार को सुनवाई होगी उससे तथ्य और ज़्यादा साफ होंगे। Ankit Gupta, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.